Good afternoon students. आज हमने पढ़ा था कि area और perimeter किसे बोलते हैं। तो अब हम कुछ उसके एग्जांपल्स करेंगे कि area और perimeter कैसे निकालते हैं। तो हमने कुछ तीन रेक्टेंगल्स दिए हैं, उनका area और perimeter है। उसमें से मैं आपको दो दिखाऊंगा तो एक आपको खुद करना पड़ेगा। सबसे पहले है कि perimeter of a rectangle का फॉर्मूला क्या था, two into length plus breadth. तो पहले वाले रेक्टेंगल में लेंथ हमको तीन सेंटीमीटर दी है और ब्रेड्थ दी है हमको दो सेंटीमीटर। अगर हम perimeter निकालेंगे तो वो जाएगा two into three centimetre plus two centimetre, वो जाएगा टू इंटू फाइव सेंटीमीटर, यानी कि टेन सेंटीमीटर इसका क्या निकलेगा, perimeter. और हमको पता है कि area of rectangle किसके बराबर होता है, अब इन लेंथ इंटू ब्रेड्थ, तो उस, उस, उस बेस पे हम क्या इसका निकालेंगे, area निकालेंगे। लेंथ हमारे पास तीन सेंटीमीटर है, ब्रेड्थ हमारे पास टू सेंटीमीटर है, तो देयरफॉर area क्या आएगा, three centimetre into two centimetre, यानी कि सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर। ऐसे हम सेकंड पार्ट करेंगे जिसके हमको लेंथ फोर सेंटीमीटर दिया है, ब्रेड्थ टू सेंटीमीटर दिया है। तो perimeter सेम उसका फॉर्मूला है two length plus breadth, two four centimetre plus two centimetre, two multiply six centimetre, यानी कि ट्वेल्व सेंटीमीटर क्या आएगा इसका perimeter. तो इसी हिसाब से हम इसका area भी निकालेंगे। Area of rectangle होता है length into breadth. Breadth length हमारे पास फोर सेंटीमीटर है, ब्रेड्थ हमारे पास टू सेंटीमीटर है। देयरफॉर area of rectangle क्या आएगा, four centimetre into two centimetre equal to eight centimetre square. तो thank you students.